Welcome guys, welcome to my channel. आज हम लोग एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे जिसका नेम है Stackelberg model of oligopoly market. Oligopoly market का जो मॉडल है उसको आप समझने से पहले इस मॉडल को दो चीज़ों को आपको समझना होगा। सबसे पहले ये एक ड्यूओपोली मॉडल है। ड्यूओपोली मॉडल है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि मार्केट के अंदर क्या है, दो फर्म है, एक ए फर्म है, एक बी फर्म है। और इसमें से हम इन दोनों में से किसी भी एक फर्म को क्या मान सकते हैं, लीडर मानेंगे। कोई भी एक फर्म लीडर होगी और दूसरी फर्म क्या होगी, उसकी फॉलोअर होगी। ठीक है, मान लो मैंने ए फर्म को क्या मान लिया है, लीडर मान लिया है, और बी फर्म को उसका फॉलोअर मान लिया है। तो जो लीडर फर्म होगी वो सबसे पहले मार्केट में आएगी और वही अपना आउटपुट या प्राइस का डिसीजन लेगी, और फिर फॉलोअर फर्म उसके बाद सीक्वेंस में एक्ट करेगी। तो ये क्या है, एक सीक्वेंशियल मॉडल भी है, क्योंकि जो पहले के मॉडल थे, एजवर्थ का था, कोर्नोट का था, उसमें साइमल्टेनियसली उसी वक्त जो है राइवल फर्म एक्ट कर देती थी कि मेरा राइवल किसी तरह आउटपुट में प्राइस में चेंज नहीं करेगा। लेकिन इसमें क्या होगा, इसमें पहले लीडर फर्म अपना प्राइस या आउटपुट डिसीजन लेगी, उसके बाद उसके बाद उसका फॉलोअर कुछ ना कुछ जो है डिसीजन जो है वो लेगा, फॉलो करेगा उसको। तो ये मॉडल क्या है, एक लीडरशिप पे बेस है, नॉन कोल्यूसिव ओलिगोपोली का मॉडल है। जैसे कि the Stackelberg leadership model is a strategic game in economics in which leader firm moves first. सबसे पहले लीडर फर्म आएगी मार्केट में और वो मूव करेगी, सबसे पहले अपना डिसीजन लेगी, उसके बाद क्या होगा, उसकी जो फॉलोअर फर्म है उसके बाद वो आएगी। और ये इन, इसका जो नेम था वो कब पड़ा था, इस जो ये नेम मतलब इन किन्हों किसने जो है ये मॉडल दिया था, ये वॉन स्टैगलबर्ग ने दिया था। और कब दिया था, उन्होंने एक आर्टिकल पब्लिश किया था मार्केट स्ट्रक्चर एंड इक्विलिब्रियम 1934 के अंदर उन्होंने ये आर्टिकल जो है आर्टिकल पब्लिश किया और उसमें इन्होंने इस मॉडल की मॉडल के बारे में क्या बताया था, इस मॉडल को दिया था। अब कोई भी मॉडल जो होता है वो कुछ बेसिक जो अजम्पशंस होती हैं उन पर बेस होता है। ठीक है, it deal with case of a duopoly. कोई, अब मैंने शुरू में ही आपको बताया था कि ये मॉडल क्या है, एक ड्यूओपोली मॉडल है, मतलब दो ही फर्म है मार्केट के अंदर और दोनों ही होमोजीनियस प्रोडक्ट बेच रही हैं और दोनों का ही कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है वो क्या है, सेम है। ये फर्म, ये जो मॉडल है दूसरे मॉडल से किस तरीके से डिफरेंस है, जैसे कि मान लो यहाँ पर क्या है, दो फर्म है, एक ए फर्म है, एक बी फर्म है। मैंने एक फर्म को क्या माना है, लीडर माना है, ए फर्म को हमने क्या माना है, लीडर माना है, बी को क्या माना है हमने, उसकी फॉलोवर माना है।
तो ए फर्म को ये पता है कि जो उसकी अगर वो आउटपुट में, मान लो ये आउटपुट मॉडल है ना, अगर ए फर्म अपने आउटपुट में चेंज करेगी या घटाएगी उसको या बढ़ाएगी तो उसकी जो राइवल फर्म है, कौन? बी, उसकी राइवल फर्म क्या एक्ट करेगी, उसका क्या रिएक्शन कर्व होगा, ये पहले से ही किसको पता है? ए फर्म को पता है। पहले वाले मॉडल्स में ऐसा नहीं होता था, दोनों क्या मानते थे कि उनका जो राइवल है वो किसी तरह का कोई चेंज नहीं करेगा। लेकिन इस मॉडल में क्या है, जो लीडर फर्म है उसको ये पता है कि वो अपने आउटपुट में या प्राइस में किसी तरह का कोई चेंज करेगी तो उसका राइवल जो है, जो उसको फॉलो करेगा, उसका क्या रिएक्शन कर्व होगा। तो एक के पास यहाँ पर ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है और यहाँ पर ये मॉडल किस अजम्पशन पर बेस है कि एक फर्म लीडर होगी, दूसरी क्या करेगी, उसको फॉलो करेगी। तो ये सारी अजम्पशन आपको समझ आ गई होगी। अब आगे देखते हैं इस मॉडल को। ये मॉडल में कंजक्शन वेरिएशन होता है। कंजक्चर वेरिएशन पहली बात होता क्या है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया, कंजक्चर वेरिएशन एक ऐसी सिचुएशन होती है जब एक फर्म के पास जो लीडर फर्म है उसको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है अपनी राइवल फर्म के बारे में, ठीक है, कि वो क्या एक्ट करेगी, क्या प्राइस या आउटपुट में चेंज करेगी। It is believed that one firm has an idea about the way its competitor and may react. कैसे वो रिएक्ट करेगी कि लीडर फर्म को ये पता है कि एक फर्म को ये पता है कि उसकी जो राइवल फर्म है या उसकी कॉम्पिटिटर फर्म अगर उसने आउटपुट में किसी तरह का कोई चेंज कर लिया तो वो किस तरह से रिएक्ट करेगी, ये लीडर फर्म को पहले से ही पता है। अब कंजक्चर वेरिएशन जो है वो कैसे निकाला जाता है, इसमें भी क्या करते हैं हम, डेरिवेटिव करते हैं। डेरिवेटिव किसका करेंगे, आउटपुट का, क्योंकि आउटपुट बेस्ड मॉडल है। तो जिसका आपको जैसे कंजक्चर वेरिएशन निकालना है उसका आप नीचे रखोगे। जैसे मेरे को मान लो सबसे पहले कंजक्चर वेरिएशन निकालना है ए को, और ए को मैंने क्या माना है, लीडर माना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, डेरिवेटिव ऑफ आउटपुट जो किसका, ए का, upon derivative of output B का। पहले क्या होता था, कुरनोट वगैरह के मॉडल में कंजक्चर वेरिएशन क्या होता था, जीरो होता था, क्योंकि दोनों ही फर्म सिर्फ यही सोचती थी ना कि उनकी राइवल आउटपुट में कोई चेंज नहीं करेगी। लेकिन यहाँ पर ए फर्म तो ये नहीं मानती ना कि उसकी राइवल फर्म जो है आउटपुट में चेंज नहीं करेगी, वो तो ये मान रही है कि उसकी राइवल फर्म क्या आउटपुट में चेंज करेगी उसको पहले से पता है। तो यहाँ पर जो कंजक्चर वेरिएशन है वो क्या है, ग्रेटर देन जो है वो ज़ीरो होगा। और सेकेंड जो केस है ये किसका है, फॉलोवर का है। जो फॉलोवर है, अब देखो मैंने यहाँ क्या करना है, अब किसका डेरिवेटिव करूँगी मैं, अब मेरे को किसका फॉलोवर जो है उसका कंजक्चर वेरिएशन निकालना है, वो कैसे करूँगी, डी डेरिवेटिव किसका, output of B upon derivative of output of A. अब क्या है, जो ये यहाँ पर जो कंजक्चर वेरिएशन है वो क्या आएगा, ज़ीरो आएगा, क्योंकि बी तो अभी भी यही मान रही है ना कि उसकी राइवल आउटपुट में किसी तरह का कोई चेंज नहीं करेगी, क्योंकि उसके पास ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है नहीं। तो आपको ये समझ आ गया कि लीडर फर्म का कंजक्चर वेरिएशन हमेशा ज़ीरो से ज़्यादा होता है और जो फॉलोवर फर्म होती है उसका जो कंजक्चर वेरिएशन होता है ज़ीरो से जो है वो ज़ीरो ही होता है। और कंजक्चर वेरिएशन होता क्या है, कई बार क्या होता है इससे क्वेश्चन जो है डायरेक्टली पूछ लिया जाता है। अब क्या है, अब इसके डायग्राम को आप थोड़ा ध्यान से देखो, ये डायग्राम करते हैं इसको। यहाँ पर देखो, जैसे मैंने कहा इसमें एक लीडर होगा, दूसरा उसको फॉलो करेगा। यहाँ पर देखो ये रिएक्शन कर्व है, जैसे आपने कुर्नोट के मॉडल में भी देखा होगा रिएक्शन कर्व होता है और आइसोप्रॉफिट कर्व भी दिए गए हैं। यहाँ ओ एक्स पर हमने आउटपुट लिया है एक्स का और ओ वाई पर हमने वाई का आउटपुट लिया है। ये वाला देखो आप, ये जो कर्व है ये किसका रिएक्शन कर्व है, और रिएक्शन कर्व क्या होता है कि वो डिफरेंट डिफरेंट आउटपुट लेने के बाद उसको जो कितना, जो बी फर्म है, जैसे कि ए का रिएक्शन कर्व का मतलब है कि बी की एक्टिविटी की वजह से ए क्या रिएक्ट कर रहा है, वो क्या हो गया ए का रिएक्शन कर्व। और ये वाला जो एक्स बी है ये क्या है, बी का रिएक्शन कर्व हो गया, ठीक है, ये बी फर्म का रिएक्शन कर्व हो गया। अब स्टैगलबर्ग अपने मॉडल में किस तरह से संतुलन जो है वो लेके आता है, वो ये कहता है कि मान लो किसी एक फर्म को मैंने लीडर बना दिया, पहले मैं ए को लीडर बनाती हूँ, अगर मैं ए को लीडर बना रही हूँ तो ये देखो ये आइसोप्रॉफिट है ए के, जो आइसोप्रॉफिट एक्स के ज़्यादा नज़दीक है वो मोर, जैसे इंडिफरेंस कर्व में क्या होता है, जो जो हायर होता है वो जो जितना हम ऊपर की तरफ जाएंगे उतना हायर, उसी तरह से यहाँ पर क्या है एक्स आउटपुट है उसका, तो हम जितना नीचे की तरफ आएंगे उतना ये हायर, तो ये उसके लिए सबसे ज़्यादा, ये उससे कम, ये उससे कम, ऐसे आइसोप्रॉफिट। और आइसोप्रॉफिट कब आपको पता है क्या है कि एक प्रोड्यूसर डिफरेंट डिफरेंट आउटपुट बेचकर कितना जो इनकम जो है प्रॉफिट जो है वो कमा रहा है। अब स्टैगलबर्ग अपने मॉडल में किस तरह संतुलन लेके आता है, वो ये कहता है उसको, क्योंकि वो लीडर है, उसको पता है, उसको ये पता है उसकी राइवल फर्म क्या रिएक्ट करेगी, ठीक है, हमने स्टार्टिंग में ये बताया था कि उसको पता है। अब वो क्या करता है कि जो उसकी राइवल फर्म है बी, यहाँ पर उसकी राइवल फर्म हो गई, देखो यहाँ पर क्या है बी जो है उसकी राइवल फर्म हो गई। अब बी का जो रिएक्शन कर्व है ना, बी के रिएक्शन कर्व को उसका आइसोप्रॉफिट, किसका आइसोप्रॉफिट, ए का, ए का आइसोप्रॉफिट, बी, ए का आइसोप्रॉफिट कर्व बी के रिएक्शन कर्व को जहाँ छुएगा, जहाँ कट करता है, वहाँ पर वो अपना संतुलन जो है डिसाइड कर लेता है, क्योंकि वो लीडर है, उसको पता है कि उसके जो कॉम्पिटिटिव फर्म है वो क्या रिएक्ट करेगी और वो उसके रिएक्शन को ध्यान में रख के ही आउटपुट का डिसीजन ले रहा है। तो देखो ये आइसोप्रॉफिट कर्व किसका है, ये आइसोप्रॉफिट कर्व है ए का, लेकिन रिएक्शन कर्व को किसके रिएक्शन कर्व को वो टच कर रही है, टच कर रहा है बी के रिएक्शन कर्व को टच कर रहा है। अब यहाँ पर, यहाँ पर जो ए पॉइंट है वो क्या हो गया, स्टैगलबर्ग में ए फर्म का संतुलन होगा, और जो सबसे पहले जो लीडर फर्म है वही अपने प्राइस का डिसीजन लेगी, आउटपुट का क्या करेगी, डिसीजन लेगी। तो उसने इतना आउटपुट लीडर फर्म ने डिसाइड कर लिया अपने लिए, जो बाकी बचेगा वो फॉलोवर प्रोड्यूस करेगी। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, बी फर्म को लीडर बना देते हैं। अब बी फर्म लीडर बन जाएगी तो बी अपना संतुलन कहाँ लेके आएगी, जो ए फर्म का रिएक्शन कर्व, ए फर्म का रिएक्शन कर्व ये रहा, और उसके आइसोप्रॉफिट किसके, बी के आइसोप्रॉफिट को जहाँ टच करेगा, बी का आइसोप्रॉफिट ये रहा और ए का रिएक्शन कर्व कहाँ संतुलन में है, यहाँ पर है। और यहाँ पर वो एक्स ए आउटपुट डिसाइड करेगी और एक्स बी, एक्स बी अपना आउटपुट डिसाइड करेगी लीडर फर्म, और ए एक्स ए आउटपुट किसके लिए छोड़ देगी, वो किसके लिए छोड़ देगी, फॉलोअर फर्म के लिए छोड़ देगी। अब अगर वो यहाँ होते हैं तो ये कौन सा इक्विलिब्रियम हो गया जो हम कुरनोट में पढ़ते हैं। ठीक है, आपको समझ आ गया होगा कि हमने दोनों फर्म को लीडर बनाया। जो भी फर्म लीडर होगी वो सिर्फ इस बात का ध्यान रखेगी कि उसकी जो राइवल फर्म है उसका जो रिएक्शन कर्व है उसको वो टच करके जाएगी। तो ये डायग्राम आपको अच्छे से अब समझ आ गया होगा। अब क्या होता है, स्टैगलबर्ग का जो मॉडल है उसमें एक मैथमेटिकल क्वेश्चन भी हम सोल्व कर लेते हैं। मान लो आपके पास क्या दिया हुआ है, डिमांड फंक्शन दिया हुआ है हंड्रेड माइनस क्यू, ये डिमांड फंक्शन है, और यहाँ पर हम एम आर और एम सी अप्रोच से आउटपुट और प्राइस जो है वो निकाल लेंगे। और फर्म के जो मार्केट के अंदर दो ही, दो क्या है, राइवल है, दो ड्यूपोली है ना, तो आउटपुट क्या होगा, Q one plus Q two total output, Q one plus Q two होगा। एम सी का अब हमने मानी है ज़ीरो है इनकी, तो अब मान लो हम ए फर्म को लीडर सपोज करते हैं, ठीक है, पहले हम उसका टी आर निकालेंगे, टोटल रिवेन्यू। टोटल रिवेन्यू कैसे निकालते हैं, प्राइस को क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हमारे पास प्राइस फंक्शन क्या है, हंड्रेड माइनस क्यू, और उसको जो क्वांटिटी, क्या क्वांटिटी का मतलब क्यू वन, क्यू वन से हमने क्या कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया। तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ गया, hundred Q one minus Q one का स्क्वायर, क्योंकि क्यू वन को क्यू वन से मल्टीप्लाई किया तो क्यू वन का स्क्वायर। उसके बाद हमने टी, टी आर मतलब टोटल जो रिवेन्यू है या जो उसको हमने क्या कर दिया, उसका एम आर निकाला। एम आर निकालने के लिए आपको पता है डेरिवेटिव करते हैं, तो हंड्रेड क्यू का डेरिवेटिव क्या आ जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा, माइनस क्यू वन के स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आ जाएगा, टू क्यू आ जाएगा। यहाँ पर हमारा क्या निकल गया, एम आर निकल गया। और हमें पता है कि एम आर क्या होता है, एम सी के इक्वल होता है, यही हमारी संतुलन की जो है वो कंडीशन है। और हमने क्या माना है, एम सी को हमने क्या माना है, ज़ीरो माना है। जब हमने एम सी को ज़ीरो माना है तो यहाँ पर देखो एम सी को जब हमने ज़ीरो माना है, एम आर हमारा निकल गया ये वाला, तो यहाँ पर देखो hundred minus two Q is equal to zero. अब क्या हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा ये बात में, two Q is equal to hundred, तो Q is equal to fifty. तो हमारी जो मतलब कि जो ड्यूओपोली फॉर्म में पहली जो फर्म लीडर है वो कितना आउटपुट प्रोड्यूस करेगी, वो कितना आउटपुट प्रोड्यूस करेगी, वो फिफ्टी करेगी। अब इसी तरह से सेम इसी प्रोसेस से हम किसका निकाल सकते हैं, फॉलोअर का भी निकाल सकते हैं। अब देखो अब हमारा आउटपुट जो है वो क्या रहेगा, मतलब क्यू जो है हमारे पास क्या रहेगा, हम मैंने कहा था Q one plus Q two, लेकिन अब हमें क्यू वन पता है, क्यू वन कितना पता है हमें फिफ्टी, लेकिन हमें क्या नहीं पता, क्यू टू नहीं पता। उसी तरह से अब हम क्या करेंगे, जो फॉलोअर फर्म है ना उसका क्या निकाल लेंगे, टोटल रिवेन्यू निकाल लेंगे, उसके बाद उसकी एम आर निकालेंगे। तो हमारे पास प्राइस फंक्शन क्या था पहले, हंड्रेड माइनस क्यू था ना। अब क्यू के प्लेस पर मैंने क्या पुट कर दिया है, क्यू के इस प्लेस पर मैंने Q one plus Q two put कर दिया है, और क्यू वन के प्लेस पर मैंने क्या पुट कर दिया है, फिफ्टी, जो कि हमारी जो क्यू वन की क्वांटिटी निकल गई है फर्स्ट की। तो यहाँ पर hundred fifty plus Q two, और जब हमने इसको खोला ब्रैकेट को तो यहाँ से हमारा क्या निकल गया, जो फॉलोअर फर्म है उसका क्या निकला है, हमारा प्राइस फंक्शन निकला है, डिमांड फंक्शन। तो वो क्या निकला है, फिफ्टी माइनस क्यू टू। अब हमारे पास इसका जो प्राइस फंक्शन आ गया है, अब हम इसका टोटल रिवेन्यू निकालेंगे। टोटल रिवेन्यू कैसे निकालते हैं, पी इंटू क्यू टू। तो पी हमारा कितना है, फिफ्टी माइनस क्यू टू, और इंटू कर देंगे हम यहाँ पर क्यू टू। तो हमने जब यहाँ पर इंटू कर दिया क्यू टू, तो हमारे पास ये क्या आ गया, ये हमारे पास आ गया उसका टी आर आ गया। अब जब हम इसका डेरिवेटिव करेंगे, डेरिवेटिव कैसे करेंगे, जैसे फिफ्टी, फिफ्टी क्यू टू है और माइनस क्यू का, जैसे देखो अब यहाँ पर देखो हमारे पास ये क्या है, टी आर है, तो इसका डेरिवेटिव अगर मैं करूँगी क्यू टू, तो क्यू टू के रिस्पेक्ट में करूँगी, ठीक है, क्यू टू के रिस्पेक्ट में करूँगी, ये फिफ्टी हो जाएगा, और ये माइनस क्यू स्क्वायर टू, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस का टू क्यू स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ अब हमारे पास एम आर निकल गई, एम आर कितनी निकल गई, fifty minus two Q two. कुछ नहीं किया हमने, हमने पहले टी आर निकाल लिया पी इंटू क्यू टू करके, फिर उसके टी आर से हमने उसका डेरिवेटिव किया, एम आर हमारी निकल गई। जब हमारी एम आर निकल गई, एम आर हमारी क्या निकल गई है, एम आर हमारी निकल गई है फिफ्टी माइनस टू क्यू, और हमें पता है एम सी हमारी कितनी है, ज़ीरो है। अब हमने क्या किया है, देखो fifty minus two Q is equal to zero, क्योंकि हमारी एम सी तो ज़ीरो है। अब हमारे पास क्या आ जाएगा, two Q is equal to fifty, और क्यू की जो वैल्यू है वो क्या आ जाएगी हमारे पास, ट्वेंटी फाइव। इसका मतलब आपको क्या पता लगा, जो पहला, पहला ड्यूपोलिस्ट था, जो लीडर था, वो फिफ्टी प्रोडक्शन करेगा, और जो सेकंड पर्सन आया, जो सेकंड जो फॉलोअर है उसका, वो मार्केट में कितना प्रोडक्शन कर रहा है, ट्वेंटी फाइव प्रोडक्शन कर रहा है। तो टोटल प्रोडक्शन कितने किया जा रहा है, सेवेंटी फाइव किया जा रहा है। अगर आपको प्राइस निकालना है, हमारा फंक्शन क्या था, हंड्रेड माइनस क्या था, price is equal to hundred minus क्या था। आपको पता है हंड्रेड क्या हमारा कितना निकला है, क्या हमारा निकला है सेवेंटी फाइव, तो आपका यहाँ पर पी जो है वो कितना निकल गया, ट्वेंटी फाइव निकल गया, वो आ गया ट्वेंटी फाइव। अब आपको Stackelberg मॉडल में हमने दोनों का पहले आउटपुट डिसाइड कर लिया, किस अप्रोच से पहले हमने टी आर निकाला, फिर उसके बाद हमने एम आर निकाला। टी आर और एम आर से हमने एम आर और is equal to M C हमने इक्वल करके क्या कर दिया, दोनों की क्वांटिटी को निकाला। क्वांटिटी निकालने के बाद हमने प्राइस का डिसीजन जो है, प्राइस क्या रहेगा मार्केट में, वो भी अच्छे से देख लिया। यहाँ पर हमारा Stackelberg का जो मॉडल है वो कंप्लीट होता है। I hope so आपको अच्छे से समझ आया होगा विद एक्सप्लेनेशन।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching this.